आप सभी श्रोतागण को Bindu Tiwari का सादर नमस्कार। मेरे YouTube चैनल पर आप सभी श्रोतागण का मैं हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। आज के सेगमेंट में मैं आप लोगों के लिए education एंड philosophy के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लेकर हाजिर होंगे। तो आज हम लोग प्रसन्न होकर, खुश होकर और बहुत ही सरलता के साथ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को हल करेंगे। तो क्वेश्चंस बौद्ध शिक्षा के लौलिक पाठ्यक्रम में निर्धारित एक विषय यह भी था। आंसर गणित। नेक्स्ट क्वेश्चंस आदर्शवाद के अंग्रेज़ी समानार्थक की व्युत्पत्ति दो यूनानी शब्दों को आइडिया और इज्म के योग से हुई, जिनका अर्थ है आंसर विचार और विचारवाद। नेक्स्ट क्वेश्चंस आदर्शवादी शिक्षा मानसिक जगत का मानव का अभिन्न अंग समझने की अनुभूति का विवरण है। आंसर हॉर्न। नेक्स्ट क्वेश्चंस आदर्शवाद के आधारभूत सिद्धांतों में निम्नांकित भी सम्मिलित हैं। आंसर विभिन्नता में एकता। नेक्स्ट क्वेश्चन सृष्टिकर्ता ब्रह्मा हैं। यह सिद्धांत निम्नांकित दर्शन का सिद्धांत है। आंसर आदर्शवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन आदर्शवादी शिक्षा उपागम के अनुसार शिक्षा का उद्देश्य निम्नांकित है। आंसर संस्कृत एवं परंपराओं की सुरक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन शिक्षक, मित्र, पथ प्रदर्शन और सलाहकार हैं। आंसर प्रयोजनवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रयोजनवाद अर्थक्रियावाद का निम्नांकित रूप है। आंसर आदर्श प्रयोजनवाद, प्रयोगात्मक प्रयोजनवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रयोजनवाद के शिक्षण सिद्धांत हैं। आंसर, सीखने की उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया, क्रिया अथवा अनुभव द्वारा सीखना, एकीकरण का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन आदर्शवाद का यह सिद्धांत नहीं है। आंसर, जीवन में सत्य स्थायी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन शिक्षा का महत्वपूर्ण कार्य नैतिक शिक्षा प्रदान करना है। यह समयोचित होनी चाहिए, यह कथन है। महात्मा गांधी। बस आज के लिए इतना ही। मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। इस वीडियो को उन तक ज़रूर शेयर करिए जो इंटरनेट सेवा से वंचित हैं। आप लोगों का इतना सम्मान पाकर, स्नेह पाकर आप सभी को तहे दिल से शुक्रिया। बाय।